आयोध्या के रिसी न जीता इंडियन आइडल 13 का खेताब बोले यकीन नहीं हो रहा कि मैंने ट्रॉफी जीती है ग्यार दिन पहले रामलला हनुमान गड़ी में लिया था अशिरवाग इंडियन आइडल सीजन 13 का खेताब आयोध्या के रिसी सिंग ने जीत लिया है उन्हें प्राइज मनी की रोप में 25 लाग रोपे और एक कार मिली है रिसी की इस कामयाभी पर आयोध्या में आदी रात को लोग सड़क पर आ गए जिंदाबात किनारे लगने लगे रिसी न 11 दिन पहले राम लला और हनुमान गड़ी में दरसन करने आयोध्या आये थे फिनाले की रेस में 6 फानिलिस्ट आये थे और 2 अप्रेल को सोनी चैनल पर प्रसारित होने वाले शो इंडियन आइडल 13 का ग्रियान फिनाले था फिनाले की इस रेस में 6 फानिलिस्ट आये थे इसमें रिशी सिंग, सिवम सिंग, विदिपता चक्रवर्ती, चिराग कोत्वाल, देबोस मितरोय और सुनाक्षी कर थे शो में कई परफ़र्मेंस हुई, बत और जजज सुनाली वेंदरे, गीता कपूर और टेरेंस लुइस भी आए थे आखिर में विनर के रूप में रिसी सिंग का नाम एनाउंस किया गया मंदिरों में गाते थे रिसी सिंग, रिसी सिंग आयोद्धा के महले खवासपुरा में रहते हैं, सिंगिंग शो में आने से पहले वे मंदिरों और गुरुदारों में गाय करते थे विनर बनने के बाद रिसी ने एक स्टैडमेंट जारी कर कहा कि मुझे भी यकीन नहीं हो रहा कि मैंने ट्रॉफी जीत ली है यह सपना सच होने जैसा है देविस्मिता और चिराग पहले और दूसरे रनर अप रहे जिने ट्रॉफी के साथ पाच लाग रुपे का चेक मिला है रिसी सिंग के विनर होतो ही उनके महलेक हवास पुरा साइथ पूरा युद्ध्या में लोग सडकों पर आगे लोग जिंदाबाद किनारी लगा रहे थे उनके दोस्त प्रफुल साहुल ने बताया कि अब सब लोग उसके युद्ध्या आनी का इतिजार कर रहे हैं अभी भी मुंबई में है उससे अभी बात नहीं हो पा रही है रिसी सिंग 11 दिन पहले आयुद्या पहुचे थे उनके समर्थकों ने रैली निकाल कर उने भारी मतों से जीत कर आने का उत्सा बढ़ाया था सोनी टीवी की तरफ से इंडियन आइडिल की टीम नेहा ने इस होम कमिंग सूट को पूरा किया था शाम को सर्यू तर्ट पर राम की पैड़ी पर उन्हों ने पफॉर्म भी किया